नमस्कार, मेरा नाम है Mohit Choubey और आप देख रहे हैं knowledge Brook. आज हम चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी का दसवां लेक्चर लेने वाले हैं और आज हम चाइल्ड डेवलपमेंट के अंतर्गत Intelligence मतलब बुद्धि के विषय में डिस्कशन करने वाले हैं। यह हमारा Intelligence का पहला पार्ट होगा और Intelligence से संबंधित अवधारणाओं को हम एक से ज़्यादा पार्ट्स में कंप्लीट करेंगे। आप अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, यूट्यूब या किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हम आपने हमें ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे सभी वीडियोस के पीडीएफ हमारे knowledge Brook के Telegram channel पर अपलोड किए जाते हैं, तो आप हमें वहां ज्वाइन करके अपने सभी पीडीएफ्स को नोट्स की तरह आप उपयोग कर सकते हैं। चलिए बात करें कि आज हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम Intelligence मतलब बुद्धि की एक सामान्य जानकारी, सामान्य अवधारणा के बारे में चर्चा करेंगे। फिर हम special abilities comes under intelligence मतलब क्या विशेष क्षमताएं व्यक्ति के अंदर विकसित होती हैं बुद्धिमत्ता के विकास के साथ। उसके बाद कुछ महत्वपूर्ण थ्योरीज हैं जिनके बारे में आज हम चर्चा करेंगे और कुछ थ्योरीज जिसके बारे में हम अगले लेक्चर में चर्चा करेंगे। जिन थ्योरीज को हम आज देखने वाले हैं उसमें है Charles Spearman general intelligence की थ्योरी, लुइस एल थर्स्टन की प्राइमरी मेंटल एबिलिटी की थ्योरी, हावर्ड गार्डनर की मल्टीपल Intelligence की थ्योरी और फ्लूइड एंड क्रिस्टल Intelligence के विषय में चर्चा करेंगे। चलिए सबसे पहले हम देखें कि Intelligence क्या है। सबसे पहले तो बुद्धिमत्ता है कि आपके आसपास जो शब्दों का प्रयोग हो रहा है उन शब्दों को सही समझना। कई बार शब्दों के सही प्रयोग से हम बहुत सारी परेशानियों में आने से बच जाते हैं और बहुत सारी परिस्थितियों से हम अपने आप उबर जाते हैं। तर्कसंगतता के साथ सोचना मतलब जो भी परिस्थिति आपके सामने उत्पन्न होती है उसमें सही तर्कों का प्रयोग करके सोचना। जैसे एक एग्जाम्पल के थ्रू समझें, अगर हम कोई एक्सीडेंट देखते हैं तो कई बार जो बड़ी गाड़ी चलाने वाला व्यक्ति है हम उस पर आक्षेप लगाने लगते हैं, लेकिन गलती किसकी है यह बात आप बिल्कुल अपने तर्कों का सही प्रयोग कर कर ही जान सकते हैं कि किसने रूल तोड़ा, कौन सामने आया आदि। चलिए बात करेंगे जीवन की चुनौतियों से निपटना। मतलब जीवन में कई सारी परेशानियां, कई सारी चुनौतियां आती हैं। अगर आप बुद्धिमान व्यक्ति हैं, सही समय पर सही निर्णय लेते हैं, सही तरीके के संसाधनों का प्रयोग करते हैं और संसाधनों का प्रभावी ढंग से प्रयोग करते हैं तो आप उन चुनौतियों से निपट, निपट सकते हैं। जैसे कोरोना का जो अभी दौर है, स्कूल और विद्यालय नहीं चल रहे हैं। अगर हम चाहें तो अपने मोबाइल, अपने लैपटॉप का सही प्रयोग करके अपने जो भी शिक्षण पाठन गतिविधियां हैं उनको चालू रख सकते हैं और अन्यथा उन्हीं मोबाइल और उन्हीं लैपटॉप में हम अत्यधिक मूवी देखकर, अत्यधिक गेम खेलकर अपने शरीर को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं और साथ ही अपना वक्त व्यय कर सकते हैं, वक्त का विनाश कर सकते हैं, मतलब सीधा समय ख़राब कर सकते हैं। तो यही है कि आपके पास जो है, जो रिसोर्सेज हैं उनका सही उपयोग। तो एक बार फिर से देखें, बुद्धिमत्ता शब्दों को समझने, तर्कसंगतता के साथ सोचने और जीवन की चुनौतियों से निपटने के लिए संसाधनों का प्रभावी ढंग से उपयोग करने की क्षमता है। चलें बात करें कि बुद्धिमत्ता के साथ व्यक्ति के अंदर और कौन-कौन सी एबिलिटीज़, कौन-कौन सी मतलब क्षमताएं डेवलप होती हैं। सबसे पहले नए वातावरण के लिए अनुकूलन, एडाप्टेबिलिटी टू न्यू एनवायरनमेंट, मतलब एक बुद्धिमान व्यक्ति किन्हीं भी परिस्थितियों में, किन्हीं भी वातावरण में अपने आप को एडाप्ट कर सकता है, अपने आप को अनुकूल बना सकता है। वातावरण से मतलब हमारे आसपास का आवरण, मतलब यह हम नेचर या प्रकृति के वातावरण की बात नहीं, जबकि हमारे आसपास किस प्रकार के लोग रहते हैं, किस प्रकार के काम हम करते हैं, किस सोसाइटी में रहते हैं, क्या मानसिकताएं, क्या विचार हमारे आसपास मौजूद हैं, उन सभी का समायोजन हम वातावरण की बात कर रहे हैं। Capacity of knowledge and ability to acquire it, मतलब ज्ञान को ग्रहण करने की क्षमता, कि आपका दिमाग खुला होना चाहिए, आपको एक्सेप्टेंस होनी चाहिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान अपने अंदर ग्रहण कर सकें और उस ज्ञान का सदुपयोग कर सकें। एबिलिटी टू कॉम्प्रिहेंड रिलेशनशिप्स, मतलब जो आपके आसपास रिश्ते हैं, जो आपसे जुड़े हुए लोग हैं, उनके साथ सही व्यवहार करना और अपने आसपास के रिश्तों को समझना ही क्या है, Intelligence है। एबिलिटी टू एवेल्युएट एंड जज, मतलब मूल्यांकन करना और न्याय करने की क्षमता। कई बार हम ऐसी परिस्थितियों में फंस जाते हैं जहां हमें अपनों के बीच एक न्यायिक दृष्टिकोण अपनाना पड़ता है। जैसे आप एक विद्यार्थी हैं या फिर आप एक शिक्षक हैं और आपके विद्यार्थी किसी प्रकार की उद्दंडता करते हैं, किसी प्रकार का इंडिसिप्लिन करते हैं, तो आपको वहाँ न्यायिक शक्तियों का प्रयोग करना होगा। आपको कई बार लोगों के अच्छे बुरे व्यवहार का मूल्यांकन करना होगा। आपको बहुत सारी परिस्थितियों में इस मूल्यांकन के आधार पर लोगों को, अगर आप शिक्षक हैं तो जिम्मेवारियाँ बांटनी होंगी। आपको मूल्यांकन आप जब टेस्ट लेंगे, कोई एग्ज़ाम लेंगे तब भी करना होगा। तो यह आपकी बुद्धिमत्ता है कि आपको किस प्रकार मूल्यांकन और न्यायिक क्षमता का प्रयोग करना है, मतलब एवेल्युएट और जजमेंट किस प्रकार से करना है। उसके बाद capacity for original and productive thoughts, मतलब आपको अपने मौलिक और उत्पादक विचारों की जन को पैदा करने की, को डेवलप करने की क्षमता आपके अंदर होनी चाहिए। मतलब आप एक बुद्धिमान व्यक्ति के तहत अपने मौलिक और उत्पादक विचारों से कैसे समस्याओं को समझ का समाधान करते हैं, समाज को उस नज़रिए से देखते हैं और कैसे अपने आसपास की परिस्थितियों को डील करते हैं। तो ये तमाम क्षमताएं आपके बुद्धिमत्ता के साथ आपके जीवन में विकसित होती हैं। चलिए सबसे पहले चार्ल्स स्पीयरमैन का जनरल Intelligence का सिद्धांत। यह एक ब्रिटिश साइकोलॉजिस्ट मतलब ब्रिटिश मनोवैज्ञानिक थे और इनका जो हम कार्यकाल देखें तो 1863 से 1945 तक माना जाता है। इनने एक जनरल Intelligence और जी फैक्टर प्रपोज किया। इनने देखा people who perform well on one cognitive test tend to perform well on other test, मतलब इनने जो भी संज्ञानात्मक टेस्ट लगाए, संज्ञानात्मक परीक्षण किए लोगों के, तो अगर कोई भी व्यक्ति इनके किसी एक संज्ञानात्मक परीक्षण पर सही या अच्छा परफॉर्मेंस देता है तो इनने जाना कि वह व्यक्ति अगले किन्हीं दूसरे संज्ञानात्मक परीक्षणों पर भी अच्छा ही परफॉर्मेंस देगा।
और इनने आगे यह भी कहा कि अगर कोई व्यक्ति किसी एक संज्ञानात्मक परीक्षण पे खराब परफॉर्मेंस देगा या जो क्या बोलते बुरा प्रदर्शन करेगा तो आगे जाकर भी वह किन्हीं दूसरे संज्ञानात्मक परीक्षणों पे खराब प्रदर्शन ही करेगा। तो इनने इस प्रकार व्यक्ति के अंदर एक जी फैक्टर या फिर जनरल Intelligence फैक्टर की बात की। इनने कहा intelligence is a general cognitive ability that can be measured and numerically expressed. मतलब इनने तो पहले जनरलाइज कर दिया कि अगर किसी के पास एक जी फैक्टर है, Intelligence फैक्टर है, तो वो एक से अधिक परिस्थितियों में, एक से अधिक संज्ञानात्मक परिस्थितियों में अच्छा ही प्रदर्शन देगा। लेकिन अगर किसी के पास ये जी फैक्टर नहीं है तो वह ऐसा प्रदर्शन नहीं देगा, मतलब उसका प्रदर्शन खराब हो सकता है। और इनने आगे ये भी कहा कि बुद्धिमत्ता है, इसको कुछ जो भी Intelligence टेस्ट हैं उनके माध्यम से मापा जा सकता है और अंकों के माध्यम से इसको एक्सप्रेस किया जा सकता है, मतलब संख्यात्मक रूप से व्यक्त किया जा सकता है। तो चार्ल्स स्पीयरमैन का जनरल Intelligence का कॉन्सेप्ट इतना ही था। चलिए आगे बात करें हम फ्लूइड एंड क्रिस्टल Intelligence की। तो फ्लूइड एंड क्रिस्टल Intelligence ने जो चार्ल्स स्पीयरमैन का जनरल Intelligence का सिद्धांत था उसको ही फ्लूइड एंड क्रिस्टल के रूप में बताया। इनने मुख्य रूप से इसको ऐसे समझाया कि जैसे एक नारियल होता है जो ऊपर से कठोर होता है और अंदर से मुलायम होता है, जिसके अंदर पानी भरा होता है। तो इनने दोनों ही चीज़ों की गुणवत्ताओं को समझाया। जहां इनने एक को कहा कि एक के ऊपर वातावरण का और शिक्षा का प्रभाव पड़ता है, वहीं इनने दूसरे को कहा कि वो अंदर कॉम्पैक्ट है और उस पर वातावरण और शिक्षा का प्रभाव नहीं पड़ता, उनके वो अंतर्निहित क्षमताएं हैं, इनहेरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। चलिए बात करें इसको किसने प्रपोज किया, तो ये थे Raymond Cattell and John Horne, जिनने फ्लूइड एंड क्रिस्टल Intelligence की बात रखी। इनने कहा कि G factor should be divided into fluid intelligence and crystal intelligence. इनने कहा कि जो जी फैक्टर है या जनरल Intelligence फैक्टर है उसको हम फ्लूइड मतलब तरल बुद्धिमत्ता और क्रिस्टल मतलब ठोस बुद्धिमत्ता में बांटा जा सकता है। इनने अपने कॉन्सेप्ट को कहा कि the concept of fluid and crystal intelligence is used in the area of ageing, मतलब जो आयु से संबंधित हम अध्ययन करते हैं, उम्र बढ़ने के क्षेत्र में फ्लूइड क्रिस्टल Intelligence की अवधारणा का उपयोग किया जा सकता है। बिल्कुल, जब हम इसको फ्लूइड एंड क्रिस्टल Intelligence को एक एक करके समझते हैं तो हम समझ में आता है कि उम्र दर उम्र आपकी fluid and crystal intelligence change होती रहती है। और मुख्य रूप से अगर हम बात करें तो जो ये आपका फ्लूइड Intelligence है, इसके ऊपर जो आपका एनवायरनमेंट है और जो आपकी एजुकेशन है उसका कम से कम प्रभाव पड़ता है, जबकि आपकी क्रिस्टल Intelligence इन दोनों से ही प्रभावित होते हैं। मतलब जो आपकी तरल बुद्धिमत्ता है, मतलब जो हम नारियल का एग्जाम्पल लें तो जो उसके अंदर जो पानी भरा हुआ है उसके ऊपर जो भी आसपास का वातावरण है और जो भी प्रभाव पड़ रहा है, चाहे धूप का हो या उसको कहीं रखे जाने का हो टेम्परेचर को, तो उसका प्रभाव उसके ऊपर कम पड़ेगा। लेकिन जो बाहर का खोल है, जो हार्ड पार्ट है, उसके ऊपर आपके आसपास के वातावरण का प्रभाव पड़ेगा और मानव के केस में वातावरण के साथ बुद्धिमत्ता का भी प्रभाव पड़ेगा। तो जब भी हमें फ्लूइड एंड क्रिस्टल Intelligence को समझना हो तो हम नारियल का एग्जाम्पल ले सकते हैं, जहां अंदर के पानी पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा और जो बाहर का खोल है, जो बाहर का क्रिस्टल या हार्ड पार्ट है, उसके ऊपर बाहर के आपके एजुकेशन का और एनवायरनमेंट का प्रभाव पड़ेगा। तो उसी प्रकार जिन बातों को हम फ्लूइड Intelligence में देखने वाले हैं, यह एज के साथ जो बाल्यावस्था में एक एज के साथ पाई जाती हैं और जैसे जैसे बालक बड़ा होता जाता है, अपने आसपास के वातावरण के साथ अनुभव लेता जाता है और एजुकेशन लेता जाता है, तो उसकी जो बुद्धि है वह क्रिस्टल Intelligence में कन्वर्ट होती जाती है। मतलब एज के साथ व्यक्ति की फ्लूइड Intelligence कम होती जाती है और क्रिस्टल Intelligence मतलब तरल बुद्धि से लेके द्रव्य बुद्धि से लेके और ठोस बुद्धि की तरफ बालक बढ़ने लगता है। चलिए सबसे पहले फ्लूइड Intelligence के कुछ लक्षणों की बात करें तो इसमें मुख्य रूप से शामिल हैं रीजनिंग एबिलिटी मतलब सोचने की क्षमता, बिल्कुल बालक बचपन से ही सोचना आरंभ कर देता है। मेमोरी कैपेसिटी मतलब याददाश्त रखने की क्षमता, लोगों की याददाश्त बचपन से ही मतलब लोगों के पास याद करने की क्षमता बचपन से ही होती है। स्पीड ऑफ इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मतलब यह इंडिविजुअल डिफरेंसेस पे मतलब व्यक्तिगत विभेद पे भी निर्भर करता है कि किस व्यक्ति की जो सूचनाएं हैं उनके प्रसारण करने की क्षमता क्या है। लेकिन हाँ, सूचनाओं को प्रसारण करने की क्षमता बालकों के पास बचपन से ही होती है। स्किल्स ऑफ मतलब फ्लूइड Intelligence हर व्यक्ति के पास बचपन से है। Skills of spatial and visual imagery मतलब स्थानिक और दृश्य कल्पना का कौशल। जैसे हम बालकों को देखें, अगर हम उनको कहीं से घुमा कर लाते हैं किसी टूर, तो वह हमें घर आके चर्चा करते हैं कि हम वहाँ गए थे, वो रेलवे स्टेशन था, वो एयरपोर्ट था, वो पार्क था, वहाँ चिड़िया थी, वहाँ झरना था, वहाँ फव्वारा था। तो तमाम तमाम प्रकार की चीज़ें जो बालक किसी भी स्थान या दृश्य की कल्पना करके हमसे डिस्कस करता है या किन्हीं भी चीज़ों की कल्पनाओं को वह अपनी कल्पना के साथ जोड़कर हमसे डिस्कस करता है, वह तमाम चीज़ें हम कह सकते हैं कि उसकी स्थानिक और दृश्य कल्पना का कौशल है। तो ये तो था बालक के अंदर फ्लूइड Intelligence. और हम अगर एजिंग की चर्चा करें तो पहले जो पहले फेज है व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति के आयु के, उसमें उसके अंदर द्रव्य बुद्धिमत्ता या फिर तरल बुद्धि ही होती है। चलिए अब हम ठोस बुद्धि की तरफ चलते हैं, जिसको हम कहते हैं क्रिस्टल Intelligence. तो इसमें मुख्य रूप से नॉलेज टू प्रॉब्लम सॉल्विंग। अब जो नॉलेज हमने एक्वायर किया, जो समस जो हमने अभी तक ज्ञान प्राप्त किया, उसको हम समस्या समाधान में लगा देते हैं। It has the ability of, अब इसमें कौन कौन सी एबिलिटीज़, कौन कौन सी क्षमताएं हैं। रीजनिंग मतलब विचार करने की क्षमता, अपने तर्क लगाने की क्षमता, वर्बल एबिलिटी अपने मौखिक क्षमताएं मतलब बात रखने की क्षमता, किस प्रकार से हमें अपने शब्दों का सही प्रयोग करके अपनी बात को रखना है।
न्यूमेरिक स्किल्स, संख्यात्मक कौशल, मतलब संख्याओं का उचित प्रयोग और संख्याओं के प्रयोग से अपने व्यवहारिक जीवन का संचालन। It is affected by experience and education. और जो क्रिस्टल Intelligence है, मतलब जैसे जैसे व्यक्ति बड़ा होता जाता है वह अपने विचारों को सही ढंग से रखना, अपने विचार परिस्थितियों के साथ अपने विचारों का समावेश करना, अपनी जो वर्बल एबिलिटीज़ हैं मतलब मौखिक क्षमताएं हैं उससे बहुत सारी जो सामाजिक समस्या है, सामाजिक स्थितियां हैं उनसे निपटना, और संख्यात्मक कौशल से अपने जो भी मैथमेटिकल कैलकुलेशंस हैं लाइफ में आवश्यक होते हैं उनके बारे में चर्चा करना, यह सब बालक क्रिस्टल Intelligence या ठोस बुद्धि के रूप में सीख जाता है। और मुख्य रूप से यह एजुकेशन और एक्सपीरियंस, जो भी आपको शिक्षा और जो भी आपको अनुभव मिलते हैं उससे आपका फ्लूइड Intelligence कम होता जाता है और आप क्रिस्टल Intelligence मतलब ठोस बुद्धि की तरफ बढ़ते जाते हैं। चलिए, ये तो बात हो गई फ्लूइड एंड क्रिस्टल Intelligence की, जो कि मुख्य रूप से जी फैक्टर को डिवाइड करने की बात करता है। अब हम बात करेंगे लुइस एल थर्स्टन की प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़ की। तो इनने मुख्य रूप से सात प्रकार के जो प्रारंभिक प्राथमिक मानसिक क्षमताएं हैं उनको विभाजित किया। सबसे पहले रीजनिंग मतलब तर्क। रीजनिंग के क्षेत्र में कहा जाता है कि तार्किक समझदार तरीके से किसी भी चीज़ के बारे में सोचने की का कार्य, मतलब रीजनिंग तर्क का मतलब यही है कि समझदार तरीके से जो भी परिस्थिति है उसमें आप अपने खुद के तर्क लगाएं और उनके अनुसार आप किसी चीज़ के बारे में समझदारी के साथ सीख सोचें और काम करें। उसके बाद वर्बल कॉम्प्रिहेंशन। तो वर्बल कॉम्प्रिहेंशन का मतलब शाब्दिक सूझबूझ, मतलब मौखिक सूझबूझ भी हम कह सकते हैं कि किस प्रकार से आपको अपनी बोली जाने वाली भाषा को आ, समझने की क्षमता, मतलब आपको अपनी भाषा का किस प्रकार से प्रयोग करना है और जो सामने वाला कोई भी व्यक्ति आपके अपोजिट में है उसकी बात को आपको किस प्रकार से समझना है, यह हो जाएगा आपका वर्बल कॉम्प्रिहेंशन। मतलब कुछ बालकों को एक बार में जो निर्देश दिए जाएं वो तुरंत उनका पालन करते हैं और सही जो भी निर्देश हैं उन पर सीधे सीधे काम करते हैं। कुछ बालकों को काफ़ी ज़्यादा समझाना भी पड़ता है। उसके बाद आएगा परसेप्चुअल स्पीड, मतलब अवधारणात्मक गति। इसमें कहा जाता है कि अवधारणात्मक गति एक संज्ञानात्मक क्षमता है, जहां आप अपने संज्ञान से संज्ञान की क्षमता का प्रयोग करते हैं, जिसे आंकड़ों या प्रतीकों की तुलना करना, आ, मतलब किस प्रकार से किस गति से आपके सामने जो आंकड़े हैं, जो आपके प्रतीक हैं, उनकी आप तुलना करते हैं। जैसे हम रोड पर चल रहे हैं और हमें अगर हम ड्राइव कर रहे हैं तो हमें जो स्पीड गेज है वो दिख जाता है कि आपको जो बोर्ड लगे रहते हैं कि 40 की स्पीड के आगे नहीं जाना है, 50 की स्पीड के आगे नहीं जाना है, कहाँ अस्पताल है। इस प्रकार से जो आपके आसपास प्रतीक दिख रहे हैं, जो आपके आसपास आंकड़े दिख रहे हैं, उनकी आपको कितनी गति से आप प्रोसेस करते हो। आप अगर अच्छे ड्राइवर हो और आप अच्छे नागरिक हो तो आप अपनी स्पीड को मेंटेन करोगे, स्कूल के आसपास हॉर्न नहीं बजाओगे। तो ये सभी चीज़ों की बात कर रहे हैं हम। इसके अलावा तो ये तो हो गई इनको तुलना करने की गति। इसके बाद आंकड़े या प्रतीकों को खोजने के लिए स्कैनिंग, मतलब जो भी ज़रूरत पड़े तो आप इनको ढूंढते भी हो। कई बार आप रोड पर जा रहे हो और आप सही रास्ता ढूंढते हो, या आप कहीं पढ़ाई कर रहे हो तो आप सही नोट्स ढूंढते हो, सही टॉपिक पर आने का प्रयास करते हो, जो आपको पढ़ना हो उस इंटरेस्ट की खोज करते हो, तो ये तमाम चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। या दृश्य धारणा से जुड़े अन्य बहुत ही सरल कार्यों को अंजाम देना, और कुछ बहुत ही आम कार्य होते हैं जो कि दृश्य भावना से जुड़े होते हैं। मतलब जैसे कई बार बच्चों को खेल खेल में कुछ ऐसे ऑडियो विजुअल पजल्स वगैरह भी खिलाए जाते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को जो भी आपके अवधारणात्मक, मतलब जो भी आपके अवधारणाएं हैं, जिस प्रकार के आपकी विचारधारा है किसी भी खास प्रकार की परिस्थिति के लिए, उनका सही प्रयोग करना ही क्या है, परसेप्चुअल स्पीड है। उसके बाद बात आएगी न्यूमेरिक एबिलिटी की, जिसको हम संख्यात्मक क्षमता भी कहते हैं। तो संख्याओं के संचालन से संबंधित कार्यों को निष्पादित करने के लिए किसी व्यक्ति की क्षमता को परिभाषित करता है। मतलब जो भी संख्याओं से संबंधित है, जैसे कई लोगों को आप देखना उनको नंबर्स बहुत जल्दी याद हो जाते हैं, मैथमेटिक्स में उनकी अच्छी पकड़ होती है। तो जितना भी नंबर से रिलेटेड संचालन है या उससे संबंधित जितने भी कार्य हैं उनको करने का, जो अपनी क्षमताओं को व्यक्त करने को परिभाषित करने की जो बौद्धिक क्षमता है उसको हम न्यूमेरिक एबिलिटी कहते हैं। उसके बाद वर्ड फ्लुएंसी, सीधी बात शब्द प्रवाह। मतलब कुछ लोग शब्द प्रवाह कुछ लोगों का इतना अच्छा होता है कि आप उनसे बात ही करके देख लो, आपको पता चल जाएगा। चलिए समझते हैं कुछ निर्दिष्ट श्रेणियों में तेजी से शब्दों का सूचीबद्ध करने की क्षमता, मतलब आपको सही शब्दों का चुनाव करके सही वाक्यों में प्रयोग करना। कुछ लोग बहुत ही सटीक शब्द बोल देते हैं, बहुत ही गागर में सागर भरना जैसी बात कर देते हैं। जैसे कि शब्दों जो वर्णमाला के किसी विशेष अक्षर शुरू होते हैं, मतलब कई बार आप ये भी कह सकते हैं कि शब्द प्रवाह को ऐसे भी देख लीजिए कि कई बार आप सही शब्दों का चुनाव तो करते ही हैं, उसका एग्जाम्पल ही है ये कि वर्णमाला के किन्हीं एक खास अक्षर मतलब अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में वर्ड्स को अरेंज करना। कई बार जो बड़े एग्ज़ाम्स हैं, एग्ज़ाम्स में भी ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं कि आपको रीजनिंग के अंतर्गत कुछ ऐसे शब्दों को दे दिया जाता है जिनको आपको उनकी अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना होता है। उसके बाद एसोसिएटिव मेमोरी, सहयोगी स्मृति। तो सहयोगी स्मृति में क्या देखते हैं हम कि आपकी जो मेमोरी है उसके आप किस प्रकार से उपयोग कर रहे हैं, मतलब सहचर स्मृति का असंबंधित वस्तुओं के बीच संबंधों को सीखने और याद रखने की क्षमता के रूप में परिभाषित किया जाता है। मतलब जो आसपास जितनी भी चीज़ें हैं, कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो असंबंधित होती हैं, लेकिन आपको लगता है कि वो असंबंध है, लेकिन कई बार उनके बीच में भी आप अच्छा संबंध ढूंढ सकते हैं। तो इन्हीं असंबंधित वस्तुओं के बीच किसी प्रकार का संबंध खोजने का प्रयास करने की क्षमता ही एसोसिएटिव मेमोरी है। मतलब आप इस प्रकार के लोगों को वहाँ देख सकते हैं जो इन्वेस्टिगेशन जैसे कामों में लगे रहते हैं, जहाँ पे आपको पूरी कहानी बिखरी हुई नज़र आती है और आपको उन्हीं कहा उसी कहानी को जोड़कर आपको एक कहानी बनानी होती है और आपको सही परिणामों तक पहुंचना होता है। उसके बाद स्थानिक दृश्य मतलब स्पेशल विजुअलाइजेशन, इसमें मुख्य रूप से आपको टू डी थ्री डी में मतलब दो आयामी और त्रिआयामी आंकड़ों को मस्तिष्क मानसिक रूप में हेरफेर करने की क्षमता का विकास किया जाता है। और ये बालकों को जो इस प्रकार की क्षमताएं हैं, यह ड्राइंग, पेंटिंग, इमेजिन इमेजरी, ये इस प्रकार की जो भी और बहुत सारी विधाएं हैं उसमें डेवलप करने में मदद करता है। चलिए, और आज की जो एक और महत्वपूर्ण Intelligence की theory, Howard Gardner multiple intelligence की थ्योरी। हावर्ड गार्डनर गार्डनर ने मल्टीपल Intelligence की theory the. He was not in favour of a numeric expression of a human intelligence. मतलब हर एक जो एजुकेशनलिस्ट है या हर एक व्यक्ति जिसने थ्योरी दी है वह किसी न किसी थ्योरी से संबंधित आगे विस्तार करा है या फिर उससे संबंधित किन्हीं जो भी लिमिटेशंस थी उनको दूर करने का प्रयास किया है। तो अभी हम जो पीछे थर्स्टन की प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़ की थ्योरी देख रहे थे और उसके ही आगे हम हॉवर्ड गार्डनर की मल्टीपल Intelligence की थ्योरी देख रहे हैं। तो Howard Gardner multiple intelligence theory हमें कहती है he was not in favour of numerical expressions of human intelligence. मतलब जो हमने बिल्कुल पहले देखा था कि जो न्यूमेरिकल एक्सप्रेशंस की बात की गई थी जी फैक्टर में, तो जी फैक्टर में जनरल Intelligence की थ्योरी में हमने न्यूमेरिकल एक्सप्रेशंस देखे, लेकिन इनने हॉवर्ड गार्डनर ने जो न्यूमेरिक एक्सप्रेशन है उसका खंडन किया। Describe eight type of intelligence based on skills, abilities and culture. इनने आठ प्रकार के Intelligence की बात की कि आठ प्रकार के कौशल व्यक्ति के अंदर हो सकते हैं। वह जो कौशल हैं वह उसकी बुद्धिमत्ता काय पर प्रभावित होगी, उसकी बुद्धिमत्ता पर प्रभावित होगी, उसके जो भी खास प्रकार के उसके पास कौशल हैं उस पर प्रभावित होगी और उसके कल्चर पर प्रभावित होगी। चलिए बात करें आठ प्रकार की। यहाँ पहले थ्योरीज के नाम देख लेते हैं, फिर एक एक थ्योरी को समझेंगे, मतलब एक एक टाइप को समझेंगे। विजुअल स्पेशल Intelligence मतलब दृश्य स्थानिक बुद्धि, वर्बल लिंग्विस्टिक Intelligence मौखिक भाषाई बुद्धि, मतलब विजुअल वाले में जो आर्टिस्ट वगैरह हैं, जो पेंटर्स वगैरह हैं उनकी बात कर सकते हैं। वर्बल एंड लिंग्विस्टिक में नेताओं की बात कर सकते हैं। बॉडीली काइनेटिक्स इंटेलिजेंट मतलब जो खिलाड़ी होते हैं जो कि शरीर का सही उपयोग करना, अपनी बॉडी के काइनेटिक्स का सही उपयोग करना जानते हैं। लॉजिकल मैथमेटिकल Intelligence, जितने भी जीनियस हुए हैं जैसे कि रामानुजन की बात कर लें जिनको मैथ्स में, आइंस्टीन की बात कर लें जिनने मैथ्स से अपना पूरा जीवन लगा दिया और उसी के अनुसार काफ़ी लॉजिकल लाइफ ये जीते हैं। इंटरपर्सनल Intelligence मतलब जो व्यक्ति के आपस में संबंध अच्छे होते हैं, तो एक बार फिर हम नेता टाइप की पर्सनालिटीज़ की यहाँ बात कर सकते हैं। म्यूजिकल Intelligence मतलब म्यूजिशियंस और साथ में एक अच्छे लिसनर्स जो बहुत अच्छी ऑडियंस बन सकते हैं, बहुत अच्छे जिनका टेस्ट बहुत अच्छा होता है और वो बहुत अच्छे अच्छे गानों का और बहुत अच्छे अच्छे रिदम्स का चुनाव कर सकते हैं।
इंट्रापर्सनल Intelligence मतलब एक व्यक्ति जो अपने ही साथ अपने ऊपर काम करता है, अपने ऊपर निखारने का काम करता है और व्यक्तिगत रूप से जो बुद्धिमत्ता का प्रयोग करके एक व्यक्ति, बेहतर व्यक्ति बनने का प्रयास करता है। नेचुरलिस्टिक Intelligence मतलब जो प्रकृति से संबंधित है, तो प्रकृति की जिसको जितनी ज़्यादा प्रेम होता है और इस प्रकार के लोग गार्डनिंग या फिर एडवेंचर जैसे काम पसंद करते हैं। सबसे पहले विजुअल स्पेशल Intelligence, तो the capacity to perceive the visual world accordingly and और परफॉर्म ट्रांसफॉर्मेशंस एंड मॉडिफिकेशंस ऑन परसेप्शंस, मतलब दृश्य दुनिया को सटीक रूप से देखने की क्षमता, मतलब जितना ज़्यादा आप पूरी दृश्य दुनिया को सटीक और मतलब एक्यूरेट तरीके से देख सकें और या परिवर्तनों और प्रदर्शनों को संशोधित करने, और जो भी आ, संशोधन करने का मतलब यह है कि जो भी परिवर्तन हैं और जो भी आपने वहाँ पर चेंजेस देखे हैं उनको आप कितना अच्छे तरीके से आप रिफाइन कर सकते हो। धारणाओं के मानसिक अवयवेदन का निर्माण और जो भी आपके मेंटल ट्रांसफॉर्मेशंस हैं, उनका मॉडिफिकेशंस हैं, उनका सही निर्माण करना कि किस प्रकार से वो जो दृश्य आपने देखा वह किस प्रकार से निर्मित हुआ, आप उसको किस प्रकार से डिस्क्राइब करते हो, मतलब कुल मिला के एक आर्टिस्टिक नज़रिए की बात की जा रही है। और गतिविधियों का प्रदर्शन करने और के लिए अवयवोदन और उपयोग करना अक्सर दृश्य स्थानिक, मतलब कुल मिला के यही है कि आप कितने अच्छे तरीके से किसी भी जो भी विजुअल है और जो भी प्लेस है उसको कितने अच्छे तरीके से देखते हैं, उसको अपने अकॉर्डिंग जो मैनिपुलेशन है वो करते हैं और किस प्रकार से उसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो मोटे मोटे शब्दों में ये विजुअल Intelligence उन्हीं लोगों की बात करती है जो काफ़ी अच्छे आर्टिस्ट या इस प्रकार के बन सकते हैं। तो ये ड्राइंग बहुत अच्छी बना सकते हैं, ऐसे लोग आर्किटेक्ट बहुत अच्छे हो सकते हैं, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन वगैरह अच्छे से कर सकते हैं, डिज़ाइनर हो सकते हैं, मेज़ एंड पज़ल बहुत जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। उसके अलावा जो पिक्चर्स वगैरह बहुत अच्छे से देख सकते हैं, मतलब जो पेंटिंग तो कर ही सकते हैं और काफ़ी पिक्चर्स में जो होते हैं, जो पिक्चर लविंग पर्सनस होते हैं, लाखों करोड़ों में पिक्चर्स खरीद लेते हैं, उनको एक पिक्चर के अंदर मतलब पिक्चर के अंदर झांक के भी बहुत कुछ नज़र आता है और एक इमेजिनिंग मतलब एक कल्पना शक्ति इनकी काफ़ी अच्छी होती है। तो इस प्रकार के लोग जिनका जो स्पेशल विजुअल Intelligence जागृत होता है, ये तमाम प्रकार के प्रोफेशंस उन लोगों के अंदर भरे होते हैं और ये निकल के आते हैं। चलिए बात करेंगे वर्बल लिंग्विस्टिक Intelligence. तो मौखिक या भाषाई बुद्धिमत्ता एक व्यक्ति के शब्दों का उपयोग करके अपने विचारों को सोचने और व्यक्त करने की क्षमता है। मतलब आप अपने शब्दों का सही प्रयोग करो और अपने विचारों को व्यक्त करो और सही ढंग से सोचो। मतलब व्यक्त करना ही सब कुछ नहीं होता। आपको अगर आपकी जो मौखिक भाषाई बुद्धि है, अगर आपको उसका सही उपयोग करना आना चाहिए तो आपको सिर्फ बोलना ही नहीं, सही सोचना भी आवश्यक हो जाता है। मौखिक बुद्धि से सभी लोग लाभान्वित होते हैं। मतलब आप अगर अच्छा बोलते हैं तो उससे सभी आपसे प्रभावित तो होते ही हैं, सभी साथ में उनको लाभ भी होता है।
एक जैसे एक आ, क्या बोलेंगे हम शिक्षक की बात करें, अगर वह अपनी क्लास में एक अच्छा लेक्चर दे सकता है तो उसने अपनी बुद्धि का सही प्रयोग करके अपने सही शब्दों का चुनाव तो किया ही है, और साथ ही अपने जो अभ्यर्थी हैं, जो अपने बालक हैं, जो अपने छात्र हैं, उनको उसने लाभान्वित भी किया है। एक साधारण पत्र से लेकर एक दूसरे से बात करने के लिए उपन्यास लिखना, मतलब एक जो आम जनता की बात करें तो हम अपने जीवन में अपनों के लिए वर्बल और लिंग्विस्टिक Intelligence का प्रयोग करते ही हैं। हर व्यक्ति इसका प्रयोग करता है और हम बातचीत के दौरान इसका प्रयोग करते हैं कि हमें किस व्यक्ति से किस प्रकार की बात करनी है, तो हम उस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करते हैं। हम पत्र लेखन में इसका प्रयोग करते हैं और जो नोबलिस्ट वगैरह होते हैं, जो राइटर्स होते हैं, जो पोइट्स होते हैं, इसका प्रयोग करते हैं। हम सभी भाषा संबंधी गतिविधियों में अपनी मौखिक बुद्धि का उपयोग करते हैं। सीधी बात यही है कि आपकी जो मौखिक मौखिक बुद्धि है, मतलब जो आपकी वर्बल Intelligence है, उसका हम we all use our verbal intelligence in many language related activities. चलिए थोड़ा समझ लेते हैं कि कौन कौन। तो ये लोग अच्छे रीडर होते हैं, इनकी क्षमता जो लिसनर, अच्छे लिसनर होते हैं, मतलब सुनने की क्षमता इनकी काफ़ी अच्छी होती है। ये काफ़ी अच्छे वक्ता मतलब स्पीकर होते हैं, काफ़ी अच्छे राइटर होते हैं, लेखक होते हैं, काफ़ी अच्छे डिबेटर होते हैं, मतलब जो डिबेट करने की इनकी क्षमताएं काफ़ी अच्छी होती हैं और काफ़ी अच्छा डिस्कशन करते हैं, काफ़ी अच्छी बातों के ऊपर चर्चा और विचार विमर्श करना ये जानते हैं, मतलब ये काफ़ी अच्छे और हम कह सकते हैं कि ये बहुत अच्छे एक्सटेम्पोरी भी होते हैं। तो चलिए ये हो गई दूसरी Intelligence. अब हम तीसरी Intelligence बॉडीली काइनेटिक्स की Intelligence की बात करते हैं। शारीरिक विनीत बुद्धिमत्ता, मतलब शारीरिक विनीत बुद्धिमत्ता वाले लोग अधिक खोज और खोज और खोज का आसानी से सीख सकते हैं। मतलब the people with bodily kinetics intelligence can learn more easily by doing, exploring and discovering. मतलब वो अपना काम करेंगे, अपनी बॉडी से एक्टिविटीज़ करेंगे, उन्हीं से कुछ खोज करेंगे और उन्हीं से कुछ नई डिस्कवरी करेंगे, कुछ नई चीज़ों का निकाल के लाएंगे। ऐसे लोग बहुत अच्छे एथलीट होते हैं, ऐसे लोग डांसर हो सकते हैं, ये लोग काफ़ी अच्छे रंगमंच के कलाकार मतलब एक्टर हो सकते हैं, ये काफ़ी अच्छे कारपेंटर, क्राफ्टमैन हो सकते हैं, ये जो टूल्स हैं, जो हथियार हैं, उनका काफ़ी अच्छा प्रयोग करना जानते हैं। फिर हम बात करेंगे लॉजिकल मैथमेटिकल Intelligence की। तो ये लोग कौन हैं? Logical mathematical learners learning style refers to their ability to reason, solve problem and learn using numbers, abstract visual information and analysis of cause and effect relationships. मतलब तार्किक गणितीय सीखने की शैली अपने अप, आपकी तर्क क्षमता, समस्याओं को हल करने और संख्याओं, अमूर्त दृश्य जानकारियों का उपयोग करने और सीखने की क्षमता का विकास करते हैं। और इसके साथ ही कारण और प्रभाव संबंधों का विश्लेषण करना भी है, जो आप लॉजिकल मैथमेटिकल Intelligence है इसमें सीखते हैं। Logical mathematical learners are typically mathematical and think in logical and linear order. मतलब जो इस प्रकार के लोग होते हैं ये तार्किक गणितीय शिक्षार्थी आमतौर पर व्यवस्थित होते हैं और तार्किक और रेखीय क्रम में सोचते हैं। मतलब जितना भी इनका पूरा काम है तो हम इसमें दो तीन शब्दों को समझ लें। सबसे पहले तो इनमें तर्क शक्ति काफ़ी अच्छी होती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग मतलब समस्या समाधान की शक्ति काफ़ी अच्छी होती है, और जो ये याद करते हैं वह नंबर्स के फॉर्म में कई चीज़ों को याद करते हैं। जो भी अमूर्त विजुअल है उसको ये काफ़ी अच्छे तरीके से नंबर्स के फॉर्म में उसकी इन्फॉर्मेशन को अपने अंदर कैप मतलब रख सकते हैं। इनका जो एनालिसिस है, जो विश्लेषण की क्षमता है, काफ़ी अच्छी होती है। कारण और प्रभाव के बारे में ये काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं और इसी का ये विश्लेषण काफ़ी अच्छा करते हैं। आमतौर पर ये लोग काफ़ी व्यवस्थित होते हैं, अपना जीवन काफ़ी बेहतर ढंग से जीने का प्रयास करते हैं और तार्किक और रेखीय क्रम में ये अपना जीवन जीते हैं। चलिए तो ऐसे कुछ लोगों के बारे में जानें तो कुछ लोग जिनका जो हाई लॉजिकल मैथमेटिकल Intelligence है, जैसे कि पास्कल की बात करें तो पास्कल काफ़ी अच्छे मैथमेटिशियन हुए हैं, काफ़ी अच्छे साइंटिस्ट हुए हैं। उसके बाद बिल गेट्स ऐसी ही एक पर्सनालिटी जो वर्तमान में हम जिनके बारे में जान सकते हैं, और आइजैक न्यूटन जिनने बहुत सारी साइंटिफिक डिस्कवरीज की, बहुत सारे साइंटिफिक फार्मूलेज दिए। तो ऐसे लोग ही हैं जिनके पास यह जो मैथमेटिकल एबिलिटीज़ हैं, लॉजिकल मैथमेटिकल Intelligence है। चलिए उसके बाद इंटरपर्सनल Intelligence की बात करें, पारस्परिक बुद्धिमत्ता की बात करें। ऐसे लोग आमतौर पर जिनमें एक दूसरों के साथ प्रभावी ढंग से बातचीत करने की क्षमता होती है, मतलब includes the ability to interact with each other. ऐसे मार्टिन लूथर किंग जिनका बाद में असैसिनेशन हो गया, लेकिन एक ऐसा ऐसे प्रवक्ता रहे हैं जिनने देश के लिए, मतलब देश के लिए क्या पूरी दुनिया के लिए काफ़ी काम किया। उसके बाद एरिस्टोटल एरिस्टोटल ने अपने विचारों से विज्ञान को ही प्रभावित कर दिया। मदर टेरेसा जिनने जो शांति है, जो मदर टेरेसा ने भारत में भी काफ़ी काम किया और लोगों से प्रति इनका काफ़ी लगाव था और काफ़ी इन लोगों के प्रति हम्बल और जनरस नेचर की वजह से इनको जाना जाता है। चलिए तो ये तो थे जिनने लोगों के बीच में अपनी जगह बनाई और अपनी क्षमताओं से, अपने प्रभावी ढंग से बातचीत करने की क्षमताओं से अपने आप लोगों को प्रभावित किया है। उसके बाद म्यूजिकल Intelligence की बात करें, संगीत की बुद्धिमत्ता। तो संगीत की बुद्धिमत्ता से लोग संगीतकार बनते हैं और अच्छे संगीत के प्रे, वो प्रेमी भी बनते हैं और संगीत के जो प्रशंसक हैं, संगीत की बुद्धिमत्ता रखने वाले लोग ही बनते हैं। संगीत की बुद्धिमत्ता पिच, लय, समय और स्वर को समझने की क्षमता है। मतलब the musical intelligence is the capacity to discern pitch, rhythm, timbre and tone. यह बुद्धिमत्ता संगीत, संगीतकारों, गायकों और संवेदनशील श्रोताओं द्वारा प्रदर्शित संगीत के रूप में हमें पहचानने, बनाने, पुनर्उत्पादन करने और प्रतिबद्ध करने की क्षमता बना बनाती है। मतलब सीधी बात यही है कि अकेला जो म्यूजिशियन है, जो कंपोज़र है, उसकी बात नहीं की जा रही है, यहाँ पे आपके अच्छे लिसनर, अच्छे जो श्रोता है उसकी बात भी की जा रही है। कहे कि मतलब this intelligence enables us to recognise, create, reproduce and reflect on music as demonstrated by composer, musician, vocalist and sensitive listeners.
तो हम बिल्कुल देख सकते हैं जिनके पास ये क्षमताएं काफ़ी अच्छी होती हैं वह काफ़ी अच्छे म्यूजिशियन हो सकते हैं, बैंड मेंबर्स हो सकते हैं, सिंगर्स हो सकते हैं, जो कंपोजर्स हो सकते हैं और लिसनर्स भी इसमें बिल्कुल होते हैं। फिर आएगा इंट्रापर्सनल Intelligence, मतलब ऐसे व्यक्ति जो खुद की लाइफ प्लान करते हैं उनकी बात की जा रही है। Intrapersonal intelligence is the capacity to explore one's inner world and feeling, मतलब इंट्रापर्सनल Intelligence जो है, जो अंतर्वैयक्तिक बुद्धिमत्ता है, किसी की आंतरिक दुनिया और भावनाओं का पता लगाने की क्षमता है। इस प्रकार की बुद्धि व्यक्ति को अपने जीवन की योजना और प्रबंध पर ध्यान केंद्रित करने में मदद करती है। जैसे कि आप किस प्रकार से अपने आप को सेफ रख सकते हैं, सिक्योर रख सकते हैं। आपको अपने घर के बारे में चिंता होगी कि आपको घर लेना है, घर को संभाल के रखना है, परिवार को जोड़ के रखना है। आपको अपने करियर की चिंता होगी। मतलब सीधी बात यहाँ पे प्लानिंग की बात की जा रही है। आप अपने आप को बुद्धिमत्ता के साथ निखारने की बात कर रहे हैं। आप हेल्थ की बात करते हैं, आप फ्यूचर की बात करते हैं। इन तमाम चीज़ों को आप इस जो नीचे पिक है इस इमेज से समझ सकते हैं कि इंट्रापर्सनल Intelligence में कौन-कौन से तत्व हैं जो आप इसमें जोड़ सकते हैं। उसके बाद नेचुरलिस्टिक Intelligence, सबसे ईजी और सबसे इंटरेस्टिंग, कि ऐसे लोग is the ability to identify, classify and manipulate elements of the environment, object, animals and plants. मतलब प्रकृतिवादी बुद्धि वातावरण, पर्यावरण, वस्तुओं, जानवरों या पौधों के तत्वों को पहचानने, वर्गीकृत करने और उनसे हेरफेर करने की क्षमता है। खासतौर पर जो जिन लोगों में नेचुरलिस्टिक Intelligence होती है वो बहुत अच्छे गार्डनर हो सकते हैं, वो नेचर को एक्सप्लोर करने वाले हो सकते हैं, उनके अंदर पशु प्रेम या पशु जगत के प्रति प्रेम हो सकता है, पादप के प्रति प्रेम हो सकता है, और ये लोग हाइकिंग वगैरह करना, पहाड़ों पर चढ़ना, ये सब उनको काफ़ी पसंद आता है। कुल मिला के ये लोग नेचर में, प्रकृति में रहना पसंद करते हैं। तो इस प्रकार से हमने जो मल्टीपल Intelligence की थियरीज थी इसके हमने पूरे डिटेल्स में डिस्कशन किया। उम्मीद करते हैं कि आपको जितनी भी थ्योरीज आज हमने डिस्कस की हैं ये काफ़ी जितना भी इनकी अवधारणाएं हैं वो आपके सामने क्लियर हो गई होंगी, और आगे जो कुछ थ्योरीज और बची हैं उनको हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप पहली बार आए हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, बिल्कुल वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और साथ ही टेलीग्राम से जो हमारा पीडीएफ है, नोट्स का पीडीएफ, वो डाउनलोड करना मत भूलिएगा। Thank you so much और बने रहिए knowledge Brook के साथ। धन्यवाद।